Hello students, how are you? I hope you all are fine at your places. Students, आज की हम अपनी पढ़ाईं स्टार्ट करते हैं, Class LKG, Subject Maths, आज का हमारा टोपिक है 1 to 20 काउंटिंग, आज मैं आपको 1 to 20 काउंटिंग लिखना सिखाएगी और और ओरली बोल्रारी सिखाएगी, Ok, So students, let's start today's class. Students, बिटन वर्क स्टार्ट करने से पहले हम एक बार ओरल वर्क करेंगे, Ok, आज हम 1 to 20 काउंटिंग बोलेंगे, ठीके, सभी बच्चे मैं के साथ साथ बोलेंगे, Ok बिटा, आज सबसे पहले हम क्या करेंगे, oral work, oral work में हम क्या बोलेंगे, one to twenty counting, ठीक है बिटा सभी बिच्चे मैं के साथ साथ बोलेंगे, one two three four five six seven eight nine one, zero, ten one, zero, ten very good बिटा one, one, eleven one, two, twelve one, three, thirteen one, four, fourteen one, five, fifteen one, six, sixteen one, seven, seventeen one, eight, eighteen one, nine, nineteen two, zero, twenty okay, बिटा, आपको one to twenty counting बोलनी भी आनी चाहिए, ओके पेरेंट्स यह काम आपके लिए है, आप बच्चे की नोट्पूक में इस तरह से न्यू पेज ओपन करेंगे और यहाँ पर डेट मेंशन करेंगे, दी A T E Date mention करेंगे जिस date को बच्चा वर्क करेगा आपको वो date यहाँ पर mention करने है यहाँ पर topic mention करेंगे 1 to 20 counting इस तरह से 1 to 20 counting 1 to 20 counting classwork इस तरह से ओके अब आप बच्चे के लिए notebook में dot बनाएंगे जिस तरह से मैं dot बनाऊंगी उसी तरह से आप भी बच्चे को dot बना कर देंगे notebook में ओके बच्चे की help नहीं करनी है उसका हाथ पकड़वा कर work नहीं करवाना है बच्चा खुद लिखे अपना ठीक है बच्चा खुद अपना work करें ओके तो अब हम यहाँ पर dot बनाएंगे आपको ध्यान रखना है जैसे मैं dot लगा रही है उसी तरह से आपको लगा रही है वन बोक्स लीव करके लगाएंगे यहां से 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 1, 0, 10 अब आपको वन बोक्स लीव करना है यहां पर और यहां से स्टार्ट करेंगे इसी तरह आपको टू बोक्स यूज़ करना है आपको इस तरह से टू बोक्स में ही dot बनाने है एक ही बोक्स में 1, 1, 11 नहीं लिखवाना है बच्चे से 1, 1, 11 इस तरह से 1, 2, 12, 1, 3, 13, 1, 4, 14, 1, 5, 15, 1, 6, 16, 1, 7, 17, 1, 8, 18, 1, 9, 19, और 2, 0, 20 20 इस तरह से हो के आपको इसी तरह से बच्चे को डोट लगा कर देनी है और अब आपको बच्चे से वर्क कराना स्टार्ट कराना है लेकिन आपको बच्चे का हाथ पकड़वा कर वर्क नहीं करवाना है बच्चा खुद लिखे चीक है आप उसको आप बच्चे को सिर्फ instruction देंगे चीक है और formation का आपको ध्यान रखना है जिस formation से मैं आपको बता रहे हैं उसी formation से बच्चे से आपको work करवाना है वन टू थ्री स्लीपिंग लाइन बनाएंगे पहले स्लांटिंग लाइन और कर्व फूर इस तरह से फाइफ स्टेंडिंग लाइन कर दें स्लीपिंग लाइन शेक्स सेवन एट आपको मिड डोट पर रखनी है पैंसल बटा और उपर की साइड गोल माना है आप एंटी क्लोक भी बना सकते हैं और क्लोक वाइस भी बना सकते हैं चीक है यहां से मैं क्लोक वाइस बना रहे हैं यहां से आप एट बनाएंगे इस तरह से एट नाइन वन जीरो टैन वन जीरो टैन वन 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 इलेवन अब बेटा बोल बोल कर ही लिखेंगे इस तरह से 1, 2, 12, 1, 3, 13, 1, 4, 14, 1, 5, 15, 15, 1, 5, 15, 1, 6, 16, 1, 6, 16, 1, 7, 17, 1, 8, इसी तरह से मेडिल डोट पर रखकर बनाएंगे 1, 8, 18, 1, 9, 19 और 2, 0, 2, 0, 20 ठीक है बेटा आपको बोल बोल कर वर्क करना है स्पीक और राइट बेटा ताकि आपको 1 to 20 काउंटिंग साथ साथ लर्न भी हो जाए आप बोल बोल कर लिखेंगे तो आपको साथ साथ लर्न भी हो जाएगा ओके पेरेंट्स अब हम यहां ध्यान देंगे कि हमारा जो बच्चा है किस नंबर को लिखने में डिफिकल्टी फेस कर रहा है तो हम आज यहां पर उनसे कुछ नंबर लिखवाएंगे ताकि बच्चे की प्रैक्टिस हो जाए और बच्चा अपने आप बनाने लगे उस नं एट जो नंबर है उसको बनाने में बच्चे को थोड़ी डिफिकल्टी हो सकती है तो आप एट को इसी तरह से बच्चे को थी डोट बना कर देंगे इस तरह से फाइफ फाइफ की डोट बच्चे को आप बना कर देंगे बच्चा एट उसी फोर्मेशन से बनाएगा जैसे उपर बनाये दे, eight, mid dot पर रखकर इस तरह से, ताकि बच्चा बार-बार लिखे, तो easily बच्चा बनाने लगे, उसकी ज़्यादा practice हो जाएगी, तो बच्चा अराम से eight, जो number है, वो बनाना start कर देगा, ठीक है, five, five भी आपको लेकिन ध्यान रखना है, बच्चा सही formation से लिख किसी तरह से बच्चा five बनाए, बच्चे के लिए यह वर्क two days का है, एक दिन में बच्चा यह वर्क दो बार लिखेगा, एक बार as a classwork और एक बार as a homework, ठीक है, एक दिन में बच्चा one to twenty counting two times लिखेगा, ठीक है, as a classwork और as a homework, Parents, अगर आपको मेरी यह वीडियो अच्छे लगी हो तो, please don't forget to like, share and subscribe, thank you, stay home, stay safe.